सभी को मेरा नमस्कार मेरा ये स्टेटमेंट है जो मैं आपके समक्षिसकों में पड़ रही हूँ प्रिय पत्रकार बंधू विधान सभा परिसत में आपका स्वागत एवं अभिनंदन करती हूँ जैसे कि आप जानते हैं कि मैंने अपने माध्यम से अपनी मंशा प्रदेश के सामने रखी थी और कहा था कि युवाओं को निराश नहीं होना है और मेरा पुरा प्रयास रहेगा कि मैं प्रदेश के युवाओं के आशाओं वो अपेक्षाओं पर खरी उतरने का प्रयास इमानदारी से कर सकूँ मैंने ये भी कहा था कि मैं अनिमेवताओं को लेकर कठोड निर्ने लेने में संपोच भी नहीं करूँगी आज 23 सितंबर है और ठीक 20 दिन पहले 3 सितंबर को यही पर हम आपने बादची की थी तब मैंने ये बादा भी किया था कि जल्द ही मैं आपसे दिवारा मुलाकात करूँगी मैं आप सब को सूचित करना चाहती हूँ कि मुझे कल देर रात विशेश्यक्य समिती से जांच रिपोर्ट राप्त हो गई है आप जानते हैं कि मैं गोर्तवार में थी और मैं वहां से जब लोटी तो मुझे ख़बर आई कि पूरी रिपोर्ट तयार है इसलिए वो मुझे सौपना चाहते हैं समिती ने ये सरानिय कार किया है मैं अप्रिशियेट करूँगी हमारे समिती को समिती ने सहरानिय कार किया है और निर्धारित अवधी के पूर्व ही रिपोर्ट सौब दी है पूरी रिपोर्ट 2014 पेज की है लेकिन इसमें सलंगन भी शामिल है जबकि केवल रिपोर्ट की अंच जो है वो 29 पेज के है समिती ने विधानसवा सचिवाले के रिकॉर्ड का परिक्षन करने पर यह पाया कि वर्ष 2016 तक वर्ष 2020 तथा वर्ष 2021 में जो तदर्थ नियुक्तिया की गई उनमें अनिमित्ताइं थी तथा इन भर्षियों में विभिन पदों के लिए निक्थारित नियमों का पालन नहीं हुआ है समिती ने विभिन न्यालाय में द्वारा नियम विरुध भर्षियों के संबंध में समय समय पर दिये गए आदेशों का हवाला देते हुए अपनी रिपोर्ट में यह सिफारिश की है कि निमलिखित कारणों से नियमों के विरुध की गई इन तदर्थ नियुक्तियों को ततकाल रभाव से निरस्थ कर दिया जाए समिती ने वर्ष 2016 तक 150 तदर्थ नियुक्तियों, वर्ष 2020 में 6 तदर्थ नियुक्तियों तथा वर्ष 2021 में 72 तदर्थ नियुक्तियों की पहचान कर उन्हें निरस्त करने की सिफारिश की है समिती ने इस संबंध में जो कारण बताए हैं वो इस प्रकार है सेवा के विभिन पदों पर सीवी भर्ती के लिए निधारित चैन समिती का गठन नहीं किया गया इस प्रकार या तधर्थ नियुक्तियां चैन समिती के माथ्यम से नहीं की गई है तधर्थ नियुक्तिये के जाने हेतु कोई विध्याकर नहीं दिया गया और ना ही कोई सारवजनिक सूचना दी गई और ना ही रोजगार कारयले से नाम मंगाए गई तदर्थ न्यूक्ति किये जाने हेतू इच्छुक अभ्यार्थियों से आवेदन पत्र नहीं मागे गई केवल व्यक्तिकत आवेदन पत्रों पर न्यूक्ति प्रदान कर दी गई तदर्थ न्यूक्ति किये गए जाने हेतू कोई प्रतियोगिता एक्जाम परीक्षा आयोजित नहीं किये गए इन तदर्थ भट्यों के लिए सभी पात्र एवं इच्छुक अभ्यार्थियों को सामानता का अवसर प्रदान नहीं करके भारत के सविधान के अनुछेद 14 एवं अनुछेद 16 का उलंगन गुआ है जान समिती ने अपने रिबोर्ट में इस बात का भी उलेख किया है कि कार्मिक विभाग के 6 फरवरी 2003 के शाषना देश द्वारा विभिन विभागों के अंतरगत तदर्थ, समिधा, नियत वेतन, दैनिक वेतन पर की जाने वाली नियूप्तियों पर रोख लगाई गई है इस प्रकार की नियूप्तियों पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध रहेगा पत्रकार बंधू, इतनी विस्वरित जानकारी आपके साथ शेयर करने से ये लाब होगा कि जान समिती की सिफारिशों के अनुरूप, विधान सभा अध्यक्ष के रूप में मैंने जो निड़ने लिये हैं, उनको समझने में आपको आसानी होगी विधान सभा अध्यक्ष के रूप में जान समिती की अनुशंसा को स्वीकार करते हुए, वर्ष 2016 तक की 150 तदर्थ नियुक्तों को, वर्ष 2020 की 6 तदर्थ नियुक्तियों को, तथा वर्ष 2021 की 72 तदर्थ नियुक्तियों को निरस्ट करने का निर्णे लिया है, चूंकि इन तदर्थ नियुक्तियों को शाषन का अनुबोधन प्राप्त है, अथा नियमा अनुसार इन तदर्थ नियुक्तों का निरस्ट करने के लिए शाषन को अनुबोधन लेना आवश्यक होगा, इस इन नियम विरुध तदर्थ नियुक्तों को निरस्ट करने के लिए अनुमा अनुमोधन प्राप्त होते ही नियम गिरुद्ध तदर्थ नियुक्तियां ततकाल समाप्त कर दी जाएं।